दोस्तों, यह ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का पहला चैप्टर है। ऑर्गेनिक केमिस्ट्री को अच्छी तरह से समझना चाहते हो तो आपको बेसिक नॉलेज होना चाहिए। बेसिक ऑर्गेनिक केमिस्ट्री पर प्लेलिस्ट बना हुआ है, आप यहां पर क्लिक करके ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के बेसिक को समझ सकते हो। दोस्तों, आपको पता होना चाहिए कि कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन और हैलोजन की संयोजकता क्या होती है। कार्बन की संयोजकता चार होती है। इसका मतलब है कि कार्बन चार सहसंयोजक बंध बनाता है। हाइड्रोजन की संयोजकता एक होती है तो हाइड्रोजन केवल एक बंध बनाता है। ऑक्सीजन की संयोजकता दो होती है, नाइट्रोजन की संयोजकता तीन होती है और हैलोजन की फ्लूओरिन, क्लोरीन, ब्रोमीन और आयोडीन, इन चारों तत्वों को हैलोजन तत्व कहते हैं और इनकी संयोजकता एक होती है। ये केवल एक सहसंयोजक बंध बनाते हैं। जब दो परमाणु इलेक्ट्रॉन का साझा करते हैं तो इलेक्ट्रॉन के साझे से बना बंध सहसंयोजक बंध कहलाता है। कार्बन परमाणुओं के बीच में सहसंयोजक बंध तीन प्रकार से बनता है, एकल बंध, द्विबंध और त्रिबंध। कार्बनिक यौगिकों का संरचना सूत्र अलग-अलग तरह से लिखा जाता है, तो आपको संरचना सूत्र लिखना आना चाहिए। कार्बनिक यौगिकों का नामकरण, प्रतिस्थापित समूह की सारणी और क्रियात्मक समूह की सारणी आपको याद होना चाहिए। दोस्तों, इन सब पर वीडियो बने हुए हैं। दोस्तों, जब हम एल्केन में से एक हाइड्रोजन परमाणु या दो हाइड्रोजन परमाणु, एक या एक से अधिक हाइड्रोजन परमाणु को हटा देते हैं और हाइड्रोजन परमाणु के स्थान पर हैलोजन परमाणु को जोड़ देते हैं, तो इस प्रकार बने यौगिक को हैलोएल्केन कहते हैं। हाइड्रोजन और कार्बन से बने यौगिक हाइड्रोकार्बन कहलाते हैं और वे सभी हाइड्रोकार्बन जिनमें कार्बन कार्बन के बीच केवल एकल बंध होता है, कार्बन परमाणुओं के बीच केवल एक सहसंयोजक बंध होता है, उन सभी हाइड्रोकार्बन को एल्केन कहते हैं, जैसे मैथेन, एथेन, प्रोपेन, ये सभी हाइड्रोकार्बन एल्केन है। मेथेन में एक कार्बन के साथ चार हाइड्रोजन परमाणु जुड़े होते हैं। यहाँ से हम एक हाइड्रोजन परमाणु को हटा देते हैं और उस हाइड्रोजन के स्थान पर हैलोजन को जोड़ देते हैं। यहाँ पर हैलोजन को एक्स से दर्शाते हैं और हैलोजन फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन और आयोडीन होते हैं। इनमें से किसी एक हैलोजन को यहाँ पर हम जोड़ देते हैं। हाइड्रोजन को हटाकर किसी एक हैलोजन को जोड़ देते हैं। तो इस प्रकार बना यौगिक हैलोएल्केन कहलाता है। आप दो हाइड्रोजन हटाकर दो हैलोजन जोड़ सकते हो, तीन हाइड्रोजन हटाकर या सभी हाइड्रोजन हटाकर हैलोजन जोड़ सकते हो। तो इस तरह बनने वाले सभी यौगिकों को हैलोएल्केन कहते हैं और इसे इस तरह से लिख सकते हैं। C H three C H three यह एथेन है और इस एथेन में से एक हाइड्रोजन को हटा देते हैं और उसके स्थान पर एक क्लोरीन को जोड़ देते हैं, मतलब हैलोजन को जोड़ देते हैं। आप दो हाइड्रोजन को हटाकर दो हैलोजन जोड़ सकते हो। प्रत्येक कार्बन से एक हाइड्रोजन हटाकर हमने हैलोजन को जोड़ दिया। आप चाहे तो किसी एक कार्बन से दो हाइड्रोजन या तीन हाइड्रोजन हटाकर दो हैलोजन जोड़ सकते हो या तीन हैलोजन जोड़ सकते हो। तो इस तरह से बनने वाले सभी यौगिकों को हैलोएल्केन कहते हैं। दोस्तों, वे सभी हाइड्रोकार्बन जिनमें कार्बन परमाणुओं के बीच केवल एकल बंध पाया जाता है, उन सभी हाइड्रोकार्बन को संतृप्त हाइड्रोकार्बन कहते हैं और संतृप्त हाइड्रोकार्बन को एल्केन कहते हैं। तो किसी संतृप्त हाइड्रोकार्बन के एक या अधिक हाइड्रोजन को हटाकर उसके स्थान पर हैलोजन को जोड़ देते हैं, तो इस प्रकार बने यौगिक को हैलोएल्केन कहते हैं। हैलोएल्केन का सामान्य सूत्र C N H two N plus one X होता है या आर एक्स होता है। इस सामान्य सूत्र का क्या मतलब है, तो चलिए इस सामान्य सूत्र को समझते हैं।
दोस्तों, एल्केन का सामान्य सूत्र C N H two N plus two होता है। एल्कीन का सामान्य सूत्र C N H two N होता है और एल्काइन का सामान्य सूत्र C N H two N minus two होता है। इसमें कार्बन कार्बन के बीच में केवल एकल बंध होता है और यहाँ पर कार्बन कार्बन के बीच दो बंध होते हैं और यहाँ पर तीन बंध होते हैं। परंतु हम एल्केन की बात करते हैं। यहाँ पर एन का मतलब कार्बन परमाणुओं की संख्या है। जब एन का मान एक लिखते हैं तो सी वन एच टू इस एन के स्थान पर हम एक लिख देते हैं और इसे हल करते हैं। C one H four methane प्राप्त होता है। एन के स्थान पर हम दो लिख देते हैं। C two H six ethane प्राप्त होता है। यहाँ पर दो कार्बन है, दोनों कार्बन के बीच केवल एक बंध होता है। प्रत्येक कार्बन चार सहसंयोजक बंध बनाता है और इन तीनों बंधों के साथ हाइड्रोजन परमाणु जुड़ा होता है। कार्बन के साथ तीन हाइड्रोजन को हम इस तरह से लिख सकते हैं। दो कार्बन छह हाइड्रोजन, यह एथेन है। जब एन का मान तीन लिखते हैं तो प्रोपेन प्राप्त होता है, चार लिखते हैं तो ब्यूटेन प्राप्त होता है। यह एल्केन का सामान्य सूत्र है। जब हम एल्केन का केवल एक हाइड्रोजन यहाँ से हटा देते हैं, यहाँ पर हाइड्रोजन परमाणुओं की संख्या टू एन प्लस टू है, इसमें से एक हाइड्रोजन को हम माइनस कर देते हैं तो यहाँ पर प्लस वन हो जाता है। एक हाइड्रोजन हटाने के बाद जो समूह प्राप्त होता है उस समूह को एल्किल कहते हैं। एल्केन में से एक हाइड्रोजन हटाने के बाद प्राप्त समूह एल्किल समूह कहलाता है और एक हाइड्रोजन हटाने के बाद उसके स्थान पर एक हैलोजन जोड़ देते हैं। यहाँ पर हैलोजन को हम हैलाइड कहते हैं।
दोस्तों, इसी एल्किल हैलाइड को हैलोएल्केन कहते हैं और यह हैलोएल्केन का सामान्य सूत्र है। यहाँ पर एल्किल समूह को कैपिटल आर से दर्शाते हैं, तो इस एल्किल समूह के स्थान पर हम आर लिख देते हैं। तो एल्किल हैलाइड के सामान्य सूत्र को दो प्रकार से प्रदर्शित करते हैं। दोस्तों, इन एल्किल समूह को अपनी कॉपी में नोट कर लो, क्योंकि ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के सभी चैप्टर में इनका बहुत अधिक उपयोग है। एक कार्बन वाला एल्किल समूह मैथिल, दो कार्बन वाला एथिल, तीन कार्बन वाले एल्किल समूह दो प्रकार के होते हैं। जब तीनों कार्बन सीधी श्रृंखला में जुड़े होते हैं और प्रथम कार्बन के साथ हैलोजन जुड़ा होता है तो इस समूह को एन प्रोपिल कहते हैं। यहाँ पर एन का मतलब नॉर्मल होता है। कार्बन परमाणुओं की सीधी चेन को नॉर्मल चेन मतलब सामान्य श्रृंखला कहते हैं। दोस्तों, जब तीनों कार्बन परमाणुओं में से बीच वाला कार्बन हैलोजन के साथ जुड़ा होता है, इन तीनों कार्बन को आप इस तरह भी बना सकते हो। आप इनको मोड़कर किसी भी तरह से लिख सकते हो, परंतु जब बीच वाले कार्बन के साथ हैलोजन जुड़ा होता है तो इस संरचना को आइसोप्रोपिल कहते हैं। आइसो का मतलब समान होता है। यहाँ पर बीच वाले कार्बन के साथ दो सी एच थ्री जुड़े होते हैं और ये दोनों समान प्रकार के होते हैं, तो इसे आइसोप्रोपिल कहते हैं। जब चार कार्बन परमाणु सीधी श्रृंखला में जुड़े होते हैं और प्रथम कार्बन के साथ हेलोजन जुड़ता है तो इस समूह को एन ब्यूटिल कहते हैं। दोस्तों, यहाँ पर चार कार्बन परमाणुओं की सीधी श्रृंखला है, परंतु दूसरे कार्बन के साथ हैलोजन जुड़ा होता है और यह कार्बन समीप के दो कार्बन के साथ जुड़ा होता है। जब एक कार्बन परमाणु समीप के दो कार्बन के साथ जुड़ा होता है तो उस कार्बन की डिग्री दो डिग्री होती है, मतलब उस कार्बन को दो डिग्री कार्बन कहते हैं या द्वितीयक कार्बन कहते हैं। और इसी के नाम पर इस समूह का नाम द्वितीयक ब्यूटिल या सेकेंडरी ब्यूटिल होता है।
यहाँ भी चार कार्बन है, यह भी ब्यूटिल है, परंतु इस कार्बन के साथ दो सी एच थ्री समूह जुड़े होते हैं, ये दोनों समान समूह हैं, तो इनके आधार पर इसे आइसोब्यूटिल कहते हैं। यहाँ पर चार कार्बन है और यह कार्बन हैलोजन के साथ जुड़ा होता है और इस कार्बन के साथ तीन कार्बन परमाणु जुड़े हैं, तो यह तो यह कार्बन तीन डिग्री कार्बन होता है, इसे तृतीयक कार्बन कहते हैं और इसके आधार पर इस समूह का नाम तृतीयक ब्यूटिल होता है। तृतीयक को टार्शियरी भी कहते हैं, तो इसके आधार पर इसे टार्शियरी ब्यूटिल भी कहते हैं। दोस्तों, इन सभी समूहों को अपनी कॉपी में नोट कर लो। दोस्तों, इन चारों हैलोजन तत्वों को इस ट्रिक से याद रख सकते हो। फूल खिले बाहर आई, फूल का मतलब फ्लुओरिन, खिले का मतलब क्लोरीन, बाहर का मतलब बी आर ब्रोमीन, आई का मतलब आयोडीन। हैलोजन को हेलो के रूप में फ्लुओरो, क्लोरो, ब्रोमो और आयोडो कहते हैं और हेलाइड के रूप में फ्लुओराइड, क्लोराइड, ब्रोमाइड और आयोडाइड कहते हैं। ये नाम आपको पता होना चाहिए।